दोस्तों, इस वीडियो में पांच ऐसे STOCKS की हम लोग बात करेंगे जहां ढेर सारे पैसे बन सकते हैं। जी हां दोस्तों, यहां पर ये पांच STOCKS ऐसे हैं जिसमें बहुत तेजी बनी हुई है और एक महीने के अंदर 20 से 25% का अप मूव दिखा सकता है। यानी कि 20 से 25% का अप मूव दिखाने का सीधा साधा मतलब है कि 20 से 25% की अर्निंग कर सकते हैं। जी हाँ, जैसे ही मार्केट खुलता है अगर हम इस स्टॉक में एंट्री कर जाते हैं तो हम लोग एक target के साथ एग्जिट कर सकते हैं और target 20 से 25% का ही रहेगा। तो ये पांचों STOCKS के stoploss की बात करेंगे और साथ ही साथ target की भी बात करेंगे कि जैसे ही वो LEVEL मिले हम लोग इस स्टॉक से एग्जिट कर जाएंगे। तो चलिए चलते हैं, देखते हैं वो कौन-कौन सा स्टॉक है जहां एक महीने के अंदर अच्छे खासे एक्स्ट्रा अर्निंग बन सकते हैं। तो चलिए चलते हैं। पहली जो हमारी कंपनी है वो टीटी लिमिटेड है और ये कंपनी स्मॉल कैप है और ये टेक्सटाइल्स इंडस्ट्री से ताल्लुकात रखती है। तो दोस्तों, अगर इसके रिटर्न्स की हम बात करें तो एक महीने में इसने 47% का रिटर्न दिया है और एक साल की अगर हम बात करें तो 147% का रिटर्न इन्होंने दिया है। और इस स्टॉक में अभी भी ज़बरदस्त तेजी बनी हुई है, जहां ट्रेड करके एक target हिट करते ही एग्जिट किया जा सकता है, यानी कि 20 से 25% का रिटर्न एक महीने के अंदर आसानी से मिल सकता है। तो चलिए इसके टेक्निकल चार्ट पर चलते हैं, वहां पर हम जानने की कोशिश करते हैं कि कहां पे stoploss लगाना है और कहां हमारा एग्जिट target होगा। दोस्तों, ये T T L, T T limited company का टेक्निकल चार्ट है और यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि इसका जो करंट मार्केट प्राइस चल रहा है वो 67.70 रुपीज़ का है। और अगर stoploss की अगर हम बात करें तो इसमें ट्रेड करने से पहले हमें stoploss लगाना है 59.45 का। अगर इस स्टॉक में एंट्री करते हैं तो 59.45 का stoploss लगाना है और इसके TARGET PRICE जो होगा वो 85 रुपीज़ का TARGET PRICE इसमें लगाना है। 59.45 का stoploss लगाना है और 85 रुपीज़ का हमें target लगाना है। 85 रुपीज़ के छूते ही इस स्टॉक से एग्जिट ले लेना है। तो अब हम अपने दूसरे STOCKS की तरफ बढ़ते हैं और वहां भी जानने की कोशिश करेंगे कि stoploss क्या होगा और target कौन सा होगा जहां हमें एग्जिट करना है। हमारा दूसरा स्टॉक जो है वो है transport corporation of India limited, यानी कि इसे आप टीसीआई लिमिटेड भी कह सकते हैं शॉर्ट फॉर्म में। और ये भी एक स्मॉल कैप कंपनी है और फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग कंपनी है। जैसा कि नाम से हमें दिख रहा है कि इसमें ट्रांसपोर्ट जुड़ा हुआ है तो ये कंपनी ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड, रिलेटेड है और इसका जो काम है वो लॉजिस्टिक्स का है। तो यहाँ हम देख पा रहे हैं कि इसके एक महीने का रिटर्न अगर देखी जाए तो 60% का रिटर्न है एक महीने का और करीब पौने दो सौ का रिटर्न इन्होंने एक साल में अपने इन्वेस्टर्स को दिया है। तो इस स्टॉक में अभी काफ़ी ज़बरदस्त तेजी बनी हुई है और इसमें शॉर्ट टर्म में ट्रेडिंग करके एक महीने के अंदर 20 से 25% का रिटर्न बनाया जा सकता है। काफ़ी तेज है ये स्टॉक।
और अगर इस STOCKS में शॉर्ट टर्म के लिए अगर एंट्री किया जाए तो एक stoploss रख करके target हिट किया जा सकता है। यानी कि अगर आप इस स्टॉक में एंट्री करते हैं तो एक छोटा सा stoploss रखा जाए और फिर जैसे ही target मिले उस target पर एग्जिट कर जाए। तो चलिए हम चलते हैं इसके technical चार्ट पर और जानने की कोशिश करते हैं कि हमारा stoploss प्राइस क्या होगा और target PRICE क्या होगा। दोस्तों, ये टीसीआई का technical चार्ट है और आप जैसा कि चार्ट पर आप देख पा रहे हैं कि इस स्टॉक में काफ़ी तेजी बनी हुई है और इसका जो अभी करंट मार्केट प्राइस है वो चार सौ चौबीस रुपये का चल रहा है और अगर हमें इस स्टॉक में ट्रेड लेना है तो एक तीन सौ सत्तावन रुपये का हमें stoploss मेंटेन करना होगा और जिसका target होगा यानी कि वो प्राइस जहां पर आते ही अपने ट्रेड को एग्जिट कर जाना है वो इसमें 500 का होगा। 500 के प्राइस मिलते ही इस स्टॉक से हमें एग्जिट कर जाना है। अगर हमें अगर हम इस स्टॉक में ट्रेड लेते हैं तो 500 का target रहेगा, 357 का stoploss रहेगा और करंट मार्केट प्राइस पर हमें इसमें एंट्री करना है। तो मंडे को जो भी करंट मार्केट प्राइस रहेगा उस प्राइस पर हमें एंट्री कर जाना है और 500 के LEVEL पर हमें अपने ट्रेड से एग्जिट ले लेना है। तो काफ़ी अच्छा रिटर्न मिलने की संभावना है। एक महीने के अंदर ये अपने target को हिट कर सकता है। अब जो हमारा दूसरा स्टॉक होगा, हमारा तीसरा जो स्टॉक्स है वो है रूबी मिल्स लिमिटेड और ये कंपनी एक स्मॉल कैप कंपनी है और एक टेक्सटाइल्स कंपनी है। इसने एक महीने में अड़तालीस परसेंट का रिटर्न दिया है और एक साल में अपने इन्वेस्टर्स को 80 परसेंट तक का रिटर्न दिया है। अगर इसके हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन और नेट प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो काफ़ी अच्छा है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन करीब 24 परसेंट के आसपास है और जो नेट प्रॉफिट मार्जिन है वो करीब 14 परसेंट के आसपास है। तो इस STOCKS को देखा जाए तो फंडामेंटली अच्छा कर रही है और पिछले 11 साल से ये कंपनी प्रॉफिटेबल रही है। तो चलिए हम इसके चार्ट पर चलते हैं और चार्ट पर चलकर ये देखने की कोशिश करेंगे कि इस STOCKS में अगर एंट्री करें तो हमारे stoploss कहाँ होना चाहिए और target PRICE क्या होगा। तो चलिए हम इसके technical चार्ट पर चलते हैं। दोस्तों, ये रूबी मिल्स का technical चार्ट है और बाकी के दो STOCKS की तरह हम चार्ट पर देख पा रहे हैं कि इसमें भी काफ़ी अच्छी तेजी बनी हुई है और एक महीने में ही अपना target हिट कर सकती है और इसमें हमें बीस बीस से पच्चीस परसेंट का रिटर्न देखने को मिल सकता है। अगर इस, इस स्टॉक में हम ट्रेड करते हैं तो इसका करंट मार्केट प्राइस जो है वो दो सौ पैंतालीस रुपये का चल रहा है और अगर इस स्टॉक में हम ट्रेड लेते हैं यानी कि अपना पोजीशन बनाते हैं तो इसमें दो सौ दो रुपये का एक stoploss लगाना होगा और दो सौ पंचानवे रुपये का हमें एक target लेके चलना होगा। दो सौ पंचानवे रुपये का जैसे ही LEVEL इस स्टॉक में देखने को मिले हमें इस स्टॉक से बाहर निकल जाना है, यानी कि दो सौ पंचानवे से ऊपर हमें वेट नहीं करना है। दो सौ पंचानवे के आसपास यानी कि दो सौ पंचानवे का एक आप target बना करके रखें, एक पोजीशन बना करके रखें। जैसे ही दो सौ पंचानवे हिट हो इस स्टॉक से एग्जिट ले लेने में ही भलाई है। यानी कि 202 का आप stoploss लगाएंगे, 245 का करंट मार्केट प्राइस है और target PRICE जो होगा वो दो सौ पंचानवे रुपए का होगा। दो सौ पंचानवे के प्राइस पर हमें इस स्टॉक से एग्जिट ले लेना है और प्रॉफिट घर ले जाना है। तो चलिए दोस्तों, अब हम चलते हैं अपने चौथे स्टॉक की तरफ और जानते हैं चौथा स्टॉक हमारा कैसा परफॉर्मेंस दे सकता है।
हमारा चौथा stock का नाम है प्रोजोन इंटू प्रॉपर्टीज लिमिटेड, जो एक स्मॉल कैप कंपनी है और ये रियल एस्टेट बिजनेस से ताल्लुकात रखती है। तो दोस्तों, इस कंपनी ने अपने इन्वेस्टर्स को एक महीने के अंदर पैंसठ परसेंट का रिटर्न दिया है और एक साल में देखा जाए तो तैंतालीस परसेंट का रिटर्न दिया है। फंडामेंटली इंप्रूवमेंट की बात करें तो इसके डेप्टर डेज कम होते दिख रहे हैं, इसके कारण इस STOCKS में उछाल देखा जा सकता है। फिलहाल इस स्टॉक में काफ़ी तेजी बनी हुई है। तो चलिए हम चार्ट पर चलते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि अगर इस स्टॉक में ट्रेड लिया जाए या एंट्री किया जाए तो हमारे stoploss कहाँ हो सकता है और हमारा target कहाँ हो सकता है। तो दोस्तों, ये प्रोजोन इंटू प्रॉपर्टीज लिमिटेड का चार्ट है जिसमें हम साफ तौर पर देख पा रहे हैं कि करंट मार्केट प्राइस अट्ठाईस रुपये अस्सी पैसा का चल रहा है और अगर इस स्टॉक में एंट्री लिया जाता है तो इस स्टॉक का stoploss निकल कर आ रहा है पच्चीस रुपये सैंतालीस पैसा, यानी कि पच्चीस रुपये पचास पैसा का stoploss लगा करके इस स्टॉक में एंट्री किया जा सकता है। और जैसे ही उनचालीस रुपये का LEVEL देखने को मिले इस स्टॉक में, इस स्टॉक से बाहर निकल जाना है, यानी कि उनचालीस रुपए के target के साथ इस स्टॉक में एंट्री किया जा सकता है। साथ ही साथ पच्चीस रुपये पचास पैसा का stoploss लगाना बेहद जरूरी है, कंपलसरी है, क्योंकि ये सारे STOCKS जो हैं टेक्निकल बेस्ड पिक किए गए हैं, इनमें stoploss लगाना बहुत ज़रूरी है। और एक महीने के अंदर इन सारे स्टॉक से पच्चीस से बीस से पच्चीस परसेंट का रिटर्न बनाया जा सकता है। बहुत संभावनाएं हैं कि ये 20 से 25 परसेंट का अपमूव दिखा सकता है, यानी कि अपने target को हिट कर सकता है। तो ये सारे STOCKS वो STOCKS हैं जहां आप घर बैठे एक्स्ट्रा अर्निंग कर सकते हैं। तो चलिए अब हम अप-, हम अपने आखिरी और पांचवें STOCKS की तरफ चलते हैं, जानने, जानते हैं कि वो हमारा आखिरी स्टॉक कौन सा है। दोस्तों, हमारा पांचवा और आखिरी स्टॉक जो है वो है माजरा लिमिटेड और ये एक स्मॉल कैप कंपनी है और साथ ही साथ ये इंजीनियरिंग कंपनी भी है, यानी कि मशीनरी इंडस्ट्री से ताल्लुकात रखती है। अगर एक महीने की बात करें तो इसने बावन परसेंट का रिटर्न दिया है और अगर एक साल की बात करें तो अपने इन्वेस्टर्स को पौने दो सौ परसेंट का रिटर्न दिया है। काफ़ी अच्छा रिटर्न इन्होंने अपने इन्वेस्टर्स को दिया है। और अगर फंडामेंटल की बात करें तो काफ़ी अच्छे फंडामेंटल कंपनी है ये, बिल्कुल लो डेप्ट कंपनी है। और दोस्तों, आज के डेट में इसमें काफ़ी ज़्यादा तेज़ी बनी हुई है, जिसके कारण इस स्टॉक को पिक किया गया है। अगर इस स्टॉक में एंट्री करते हैं तो एक छोटा सा stoploss रख करके target को हिट किया जा सकता है। तो चलिए चलते हैं इसके टेक्निकल चार्ट पर और वहां जानने की कोशिश करते हैं कि एंट्री करने के बाद कौन सा stoploss लगाना है और कौन से प्राइस पर हमें target लगाना है। दोस्तों, हमारा पांचवा और आखिरी स्टॉक माजरा लिमिटेड का ये टेक्निकल चार्ट है, जिसका करंट मार्केट प्राइस आप देख पा रहे हैं छः सौ बेरासी रुपये के आसपास है। और अगर इस स्टॉक में एंट्री करते हैं या कोई पोजीशन बनाते हैं short term trading के लिए तो पाँच सौ बहत्तर रुपये का stoploss लगाना मस्ट है, कंपलसरी है, क्योंकि दोस्तों ये बिल्कुल टेक्निकल बेस्ट पिक किया हुआ स्टॉक है जिसमें एक महीने के अंदर 20 से 25 परसेंट का अपमूव देखा जा सकता है। बहुत ज़्यादा डिमांड इन दिनों बना हुआ है इस स्टॉक में, जिसके कारण इस स्टॉक में तेजी देखी जा रही है, काफ़ी बेहतरीन तेजी देखी जा रही है। और इस एक stoploss मेंटेन करके इस स्टॉक में एंट्री कर सकते हैं। साथ ही साथ एक target LEVEL हम लोग तय करेंगे जहां पर ये इस स्टॉक का प्राइस देखने को मिल सकता है एक ही महीने में। ये एक महीने में अपने target को अचीव कर सकता है। अगर इस स्टॉक में आठ सौ बावन रुपये का स्तर देखने को मिले तो इस स्टॉक से एग्जिट ले लेना है। आठ सौ बावन का जो target है इस स्टॉक में देखा जा सकता है। आठ सौ बावन का LEVEL ये इस स्टॉक एक महीने के अंदर दिखा सकता है। तो दोस्तों ये हमारे पांच STOCKS थे जो बिल्कुल टेक्निकली बेस्ट पिक किए हुए थे, जिसमें इन दिनों काफ़ी तेजी बनी हुई है और पिछले एक महीने से एक साल में इन्होंने अपने इन्वेस्टर्स को काफ़ी अच्छा रिटर्न भी बना करके दिया है और आने वाले एक महीने में बीस से पच्चीस परसेंट, परसेंट तक का अपमूव इजीली देखा जा सकता है। ये पांचों STOCKS में ट्रेड करने से पहले कि stoploss लगाना बहुत ज़रूरी है और साथ ही साथ target अचीव होते ही इस स्टॉक से एग्जिट कर लेना बेहद ज़रूरी है। तो दोस्तों आशा करता हूं कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपने मेरा वीडियो पसंद किया है तो प्लीज़ लाइक कर दें, अपने दोस्तों, सहयोगियों और रिश्तेदारों के बीच में शेयर कर दें। और अगर आप मेरे चैनल्स पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल्स को सब्सक्राइब कर दें, बेल बटन दबा दें ताकि इसी तरह के वीडियोज़ आपको लगातार देखने को मिलते रहें। फिर जल्द एक नए वीडियो के साथ हम मिलते हैं आपसे, तब तक के लिए all the best and take profitable trade.